तो मैं अपिर भी आई हूँ जस मार्केट से और लेकी कुछ सबजियां और कुछ फूट्स और यह आप जो देख रहा है ना यह यह मेरा फेवरेट है अब दो पूछ जाए बहुता है और को अब जब भी मार्केट से लाती हूँ तो में सबजी वाले भाहिया को जिस तरह हम लोग धनिया मांगते हैं तो मैं धनिया नहीं मैं इसको जरूर मांगती हूँ क्योंकि साउथ में यह घर जगे हर दुकान में मिलता ही है तो मैं यह जर तो आज मैं इतनी लेकर आई हूँ और दूसरे पाकेट में भी है तो चलिए अब मैं वेजटेबल को रफ देती हूँ इनको दोह कर फ्रिज में रखोंगी और आज मैं क्या बनाने वाली हूँ आपको दिखाती हूँ तो यहां मेरा लैसून देख सकते है यह छिल गया है औ और मेरे पास अध्रग है तो आप जो डिष में बनाने जा रही हो न वो सभी की फैवरिट होती है मैरी तो यह फ्रामिली की तो फैवरिट है और आप लोगों की भी हआपकी जरूर फैवरिट होगी क्योंकि मुझे लगता है न की यह जो डिश है यह बीहार की बuição की बखते और मेरे घरवाले कैसे इसको प्यार से खाते हैं तो यहां जो यह लेस्टन है इसको मैं चोटे वाले जाली से ऐसे कद्डू कस कर लोगी ताकि वो क्रांची सा मतलब ताप के नीचे नहीं आएगा तो चलिए प्रपरिशन चालू करते हैं जो में पाइटम वो सकते हैं वह यह काले तिल है और यह डालने इसमें बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं तो यह देखिए मैं कितनी भारी मांत्रा में डाल रही हूँ तो चलिए मैं आगे दिखाती और यहां देखिए मेरा लहसुन अध्रक मैंने कद्डू कस कर लिया है तो अब मैं इसमें एड़ करूंगी यह घर का प्योर सत्तू है और इसे मैं आज ही अभी मतलब पिस्वा कर लाई हूं तो यह पॉलिथिं में है डब्बे में मैंने अभी नहीं किया है करूंगी तो यह फ्रेश है बिल्कुल और अभी हलका हलका गरम भी है क्योंकि मैंने घर पर ही इसको भूना था और भूनने देटी और था उपर को एँप में बाहर से पिस्वाया है तो चलिए अब बनाती हूं बाहर से आप कितना भी सत्तू ले लीजिए वह जो फ्रेशनेस होती है खुद से घून कर और उसको अच्छे से प्र्याइकर के इसवाने में जो चुछनेस होती है और असमें कोई तो अभी आजी है इसलिए थोड़ा सा गरम है तो अभी मुझे तोड़ा डर लग रहा था कि नमक मैंने डाल दिया तो कहीं पानी वानी लेकिन इसमें सोक कर लेगा इंग तो यह देखिए मैंने एड कर लिया मैं इसको मेक्स करूंगी अच्छे से और आप लोग समझी गए हो तो कि मेरे घर में यह सब को पसंद है और बिहार की पेमस देश है तो आई हो कि आप लोग समझी गए होंगे तो जो लोग समझ गए है ना तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताईएगा कि मैं क्या बनाने जारी हूँ आज और अगर आप लोगों को यह व्लोग अच्छा और ग्रीन चिली ना मुह में आती है तो बच्चों को तो तीखा लगता है इसलिए मैं चोखा जो बनाती हूँ उसमें ग्रीन चिली डाल देती हूँ क्योंकि बच्चे वह ज्यादा नहीं खाते हैं तो इसमें मिक्स करने के लिए एक आइटम और है यह देखिए यह मेरी घ अचार देखिए मेरे मुह में पानी आ रहा है तो क्योंकि अचार ऐसी चीज ही है क्योंकि मेरे गर मेरी फेवरेट है मुझे खाने के संग अचार चाहिए और रायता चाहिए तो कुछ ऐसे होते हैं तो मेरे गर में किसी को अचार पसन नहीं है तो यह देखिए इस तरह से म कमफर्टेबल लगे वैसी करिएगा और पीछे से देखिया आयू आ रहे है अए बनाना लेकर क्योंकि उनको भूक लगी थी तो मुझे थोड़ा सा लेकर लेने में तो मुझे थोड़ा सा लेकर गया मार्केट में इस लिए आयू को भूक लग रही है सिल्ए मैं फटा फट ब तो यहां मैं थोड़ा सा मसाला निकाल के एड़ कर लोगी ताकि थोड़ा खटा पना जाए क्योंकि ना वैसे निम्बू डालते मेरे पास आज निम्बू नहीं है तो मैंने सोचा कि चलू इसी की कॉण्टिटी थोड़ा बढ़ा लेते हैं यह यह बद बोलना कि चम्मत से क्य हुआ आख यह बत्यक्सव करना मेरे हुआं कि अफ स्पेशल निकाल इक शुल हग आण तो किना फेखुल मत भी तक टो नहीं हुआ है और थे नहीं निकालेंगे ना तो यह निकलेगा भी नहीं क्योंकि देख सकते आप लो यह देखिए इस तरह से एक पीस से निकालना पड़ता है तो फिर चम्मत से कैसे निकलेगा इसलिए मैं हाथ से निकाल रही हूं तो प्लीज माइन मत करिएगा हाथ मैं अच्छे से वश कर लिया और अच्छे से उनको पोश लिया है क्योंकि गीले हाथ अचार में नहीं डालते हैं अचार खराब होने के चांसे रहते हैं तो यह देखिए यहां पर मेरा अचार और का मसाला और ओल है अब मैं अच्छे से मिक्स करूंगी अपना इसमें मैं थोड़ा सा पानी आट वैसे तो बैंगलोर का मौसम बहुत अच्छा रहता है पर आज पता नहीं क्या है ना आज आज ही नहीं मतलब लास्ट टू थ्री डेस से ना बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है और अभी भी मैं किचन में खड़ी हो ना तो मुझे स्वेटिंग हो रही है तो पता नहीं क् गर्मी होती है तो बारिश बहुत तेज होती है आजकल वारिश भी कम हो रही है पता नहीं क्या हो गया है लास्ट दे अब बहुत जादा बारिश और amesने तो यहाँ दखेब बात करते करतेमे को जो सत्तु है यह देखिए, अल्मोस्ट रेडी हो गया है, यह देखिए, इस तरह का होगा ना, तो ठीक रहता है, भरने में, फिलिंग करने में अच्छा रहता है, बहुत जादा लिक्विट टाइप और बहुत जादा सुखा-सुखा फिर भरने में दिक्कत होती है, तो यह अच्छे से मिक्स हो गया अब मेरे हस्बंड होते हैं, तो मैं उनको टेस्ट कराती हूं कि आप टेस्ट करके देखिए, कि मतब सब कुछ ठीक है, क्योंकि मैं टेस्ट करती हूं, मुझे समझ ही नहीं आता है, वो मुझे अच्छे से बता देते हैं, यह खटापन कम है, यह जो भी है, वैसे तो मुझे से नमक तेज नहीं होता है, क्योंकि मैं कम ही डालती हूं, क्योंकि एक बार कम होगा तो पढ़ जाएगा दुबारा, पर अगर ज्यादा हो गया तब बड़ी दिक्कत होती है, तो यहां फाइनली मेरे सब कुछ इसमे और मिक्स हो गया है, क्यों जाता है, तो मेरे हस्बन को ना, दाथ कोट हो जाते है, खटा खाने से जादा, फिर वो कोई और चीज खा नहीं पाते है, तो यह सभी लोगों साथ होता है, कि जादा खटा खा लेने से ना, दाथ फिर अजीब से हो जाते है, फिर कुछ खाओ तो टेस नहीं मिलता है, फिर तो चलिए, स्टार्ट करते हैं प्ले मुइ इसके लोईयां काटके रख लेती हूं क्योंकि भाद में और तो असान रहता है तो किसी में कंड़ा दोड़ा भी हो जाता है तो इसलिए और आप लोगों में से कितने लोगों को लट ι Commons को पसंद है तो यह देखे मेरी सारी लोई कट गई है और मैं सबको इक्विल कर ले लियू थोड़ा सा बच्चा है तो सारी बराबर हो गई है यहां एक एक करके सारी पहले लूग और उधर नहीं कट मैंने अपना गरम होने के लिए रख दिया यह क्योंकि मैं से रख कर के नहीं बनाऊंगी और यहां पर शहर में गवेठा तो मिलता नहीं है आप लोग समझते होंगे तो गवेठा नहीं मिलता है तो कैसे पकाएंगे, वैसे आग की पक्यू ही लिट्टी तो बहुत टेस्टी होती है, तो फिलाहल आग तो नहीं है हमारे पास, तो मैं ना OTG पे ही पकाती हूँ, तो ये देखिए, यहां पर ऐसे करके, मैं इसको पंद कर दूँगी, अच्छे से फिल कर लिया है मैंने, और म प्लेट में रख लूँगी, आज पता ही क्या हूँ, मैं मार्केट तो गई, आप लोग उने जैसा देखा, अब भी मैं सबजी भी लेकर आई, पर क्या हूँआ ना, मुझे ऐसा लगा कि टामाटर घर पे है, और काफी देर तक मतब चोखा, तो बैगन का हम लोग बनाते है पर मैंने सच किया पूरे मार्केट में कहीं गोल वाला बैगन नहीं था, तो मेरे हस्बन बोले की कोई बात मी छोड़ दो, गोल वाला नहीं मिल रहा है, तो एक काम करो की टमाटर का चोखा बना देना, तो मैंने का ठीक, यह बना दूगी, तो मेरे हस्बन ने पूछा अब क्या हुआ अब मैं अगर मेरे हस्बिन को बोलूंगी तो वो मुझे गुसा करेंगे कि तुम को कुछ याद नहीं रहता है इसलिए मैंने उनको कुछ नहीं बोला और क्योंकि बच्चे चोखा नहीं खाते हैं उनको सिर्फ लिट्नी पसंद है तो मैंने सिर्फ अपने हस्बिन के लिए दो टमाटर का चोखा बनाया है उनको पसंद है पसंद तो मुझे भी है लेकिन अब नहीं था तो मैं उनको बोलूंगी नहीं बना वो बोलेंगे कि कितनी बुलकड है और पते हुआ क्या क्यों हुआ यह इसलिए हुआ क्योंकि लास्ट आइम हाफ केजी लाई थी तो मैंने ना क्या किया ना बीच में बेटी को टमाटर की चटनी चाहिए थी तो मैंने उसको बना दी अब मुझे लगा कि टमाटर धर इसी के चक्कर में ना हो जाता है और कभी-कभी भूल जाते हैं हम भी तो इंसायनी अनगलती हो जाती है पर उनको बोलूंगे तो वो गुसा करेंगे तो गुसा बैसा गुसा नहीं करेंगे बढ़ा बोलेंगे कि तुम एक हाउस्वाइफ हो के यह सब यार दी रखती है वह मैंने कहा फटाफ फट मैं तयार कर लेती हूँ कोचि टाइम वह गया है सारी यहां पर भर चुकी है और नहीं इतना ही मसाला तो यहां मेरी सारी लिटियां जो तयार हो चुकी है तो अब इधे मैं रख देती हूं ओटीजी में और यह फटाफट 20 मिनट्स में तयार हो जाएंगी खाने लाइक हो जाएंगी तो चलिए यहां मैंने अपनी लिट्टी रख दी है और इसको मैं कर दूंगी बंद और आप क्योंकि यह बहुत बोलना कि यह बहुत गंदा है क्योंकि यह काफी दिनों से बैटके नीचे था मैं किचन में मेरे स्चोर नहीं है रखने का तो मैं किचन में नहीं रखती और यह कांच का है तो थोड़ा प्रॉब्लम भी होता है रखने में तो यहां मैंने लगा दिया है इसको और अब मैं इसको 20 मिनट बात खोलूगी और देखिए गए यह पकर किती सुंदर दिखेगी जैसा कि मैंने आपको बताया था ना कि यह बास दो ही टमाटर थे यहां देखिए मैंने टमाटर का चूखा रेडी कर लिया है और इसके और अर्मुस्ट रेडी होगी आप द यह मैं मेरे हस्बंड को दे दूँगी और आपको यहां मेरी लिट्टी यह देखिए यहां मेरी लिट्टी फूला स्टार्ट हो गई और देखिए यह हलका सा क्राक भी आ गया इसमें क्योंकि यह अच्छे से फूल रही है तो चलिए इसको अभी पांच मेट और लगेगा तक मैं इसे बंद कर देती हूँ यह देखिए तो यह देखिए यहां मेरी लिट्टी पक चुकी है और अब मैं इसे बाहर निकाल लूँगी तो यह देखिए और आप लोग देख रहे हैं ना इसमें क्योंकि इसमें होता क्या है आप लोग सोच रहे होंगे कि इसमें रेडनेस नहीं आई है तो आप देख सकते हैं हलकी हलकी रेडनेस आई है और यह ना मैं थोड़ी सी सौफ्ट बनाती हूँ क्योंकि मेरे बच्चे थोड़ी हाड हो जाने पर खा नहीं पाते हैं तो यह देखिए इसका यह सिंबल होता है कि यह अच्छे से पक चुकी है यह मेरी सासुमा बोलती थी कि अगर लिट्टी आपकी क्रैक होने लगे तो आप समझ जाए कि आपकी लिट्टी पक गई है तो यह देखिए और यह फूल भी गई अच्छे से तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ होट केस में यहां पर मै अपनी सारी लिट्टियां होट केस में निकाल ली है ताकि यह गरम रहेंगी और आप देख सकते हैं कितनी फूली फूली सी बनी है यह अच्छली यह जो प्लेट होती है ना उसका दाग है मतलब उसका स्पॉट है तो इससे कोई नुकसान नहीं है तो यह भी बहुत गरम है दो और यह आठने के बाद ना स्पॉट करें और नहीं चाहिए ना अनलबर ना स्पश्ट मे लोधर मेरे को दो नश्याओं में करने हो दो और देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ कि यह मैं नहीं मतलब मेरे husband तोड़ के दिखा रहे हैं कि यह देखिए पूरी तरह अच्छे से पक चुका है अंदर और यह देखिए अच्छे से पक चुका है यह देखने में क्योंकि ना यह आग जैसा तो नहीं हो पाता है तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएगा कि आप मैंसे कितने लोगों का ये फेवरेट फूड है क्योंकि मेरा और मेरी फैमली का तो बहुत जादा फेवरेट है तो चलिए फिर आप इसे एंज्वाय करते हैं और कैसा लग रहा है ना लग रहा है ना बहुत अच्छा तो आप फिर मिलते निक्स व्लोग में तब तक लिए बाई बाई